नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की फास्ट कोर्ट टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, फास्ट कोर्ट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और फास्ट कोर्ट टैबलेट की वज़े से क्या सा साइड इफेक्स हो सकते हैं और फास्ट कॉर्ट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और यहां भी डिसकस करेंगे कि फास्ट कॉर्ट टैबलेट की वजह से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है Fast Court एक brand name है Fast Court टाबलेट के अंदर salt composition deflage court होता है Fast Court टाबलेट 6 mg व 12 mg की strength में available है Fast Court टाबलेट एक steroid दवा है Fast Court टाबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर, नजला होने पर, एलर्जी होने पर, औस्टियो आर्थराइटिस होने पर, रूमेटोड अर्थराइटिस होने पर, लूपस होने पर, मल्टिकल स्क्लेरोसिस होने पर और कैंसर के इलाज में Fast Court टाबलेट का उप्योग किया जाता है इसके अलावा बहुत प्रकार के तवचा रोगों में जैसे डर्मेटाइटिस होने पर, एक्जिमा होने पर, सोराइसिस होने पर, तवचा पर कोई अलर्जी होने पर और तवचा पर खुजली होने पर आधी कंडीशन्स में भी फास्ट कोरट टैबलेट का उप्योग किया ओर्गन ट्रांस्प्लांट के बाद भी डॉक्तर फास्ट कोडर्ड टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। हमारे शरीर में ओर्गन ट्रांस्प्लांट जैसे लिवर या किड्नी ट्रांस्प्लांट के बाद इस बात की संभावना बहुत ज्यादा होती है कि हमारा शरीर ट्रांस्प्लांट किये गए ओर्गन को रिजेक्ट कर दे इसलिए ओर्गन रिजेक्शन से बचने के लिए डॉक नहीं कर पाता है और ट्रांस्प्लांट किया दिया नया ओर्गन आसानी से काम कर पाता है फास्टकॉरट टैबलेट शरीर में इन्फलमेशन यानी सूजन को कम करती है इसलिए इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स हैं, जिनमें आपका डॉक्टर फास्ट कोर टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे की फास्ट कोर टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं. अगर आप फास्ट कोर टैबलेट का सेवन एक या दो सब्ताह के लिए फास्ट कोर टैबलेट को लेने की सलाह देता है, तो साइड इफेक्स होने का जोखिम भी कम ही होता है. फास्ट कोर टैबलेट की वज़े से उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, सिरदर्द होना, पेट में बेचैनी होना, घबराहट होना, और स् चड़दा हो सकता है वड इप्रेशन भी हो सकता है इसके अलावा फास्ट क तॉरट टाबलेट की वजह से चक्कर आना, शरीण में थकान होना, भूब का बढ़ना, वजन का बढ़ना वन नींद ना आने की समस्या भी हो सकती है। कुछ व्यक्तियों में fast-cororate tablet की वज़ 30 हाथों व पैरों में सूजन भी हो सकती है। और मासप्यों में दर्द हो सकता है। लंबे समय तक fast-cororate tablet को लेने से शरीर की immunity कमजोर हो सकती है। लंबे समय तक फास्ट कोर्ट टैबलेट का सेवन करने की वजह से लिवर डैमेज व औस्कियोपोरोसिस हो सकता है। औस्कियोपोरोसिस एक हड्डियों का रोग है, जिसमें शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। और हलके से प्रैशर या गिरने की वजह से भी हड्डियों में फ्रैक्चर हो सकता है। फास्ट कोर्ट टैबलेट की वजह से ब्लड शुगर लेवर अधिक हो सकता है। और डाइबिटीज होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। फास्ट कोरट टैबलेट की वज़ से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है। लंबे समय तक फास्ट कोरट टैबलेट का सेवन करने से आखों में कैट्रेक या ग्लुकोमा हो सकता है, जिसकी वज़ा से आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है. लंबे समय तक फास्ट कोरट टैबलेट का सेवन करने से शरीर की तवचा पतली हो सकती है, और तवचा पतली होने की वज़ा से तवचा में दरारे पड़ सकती है. फास्ट कोरट टैबलेट की वज़ा से ब्लड प्रेशर अधिक हो सकता है, और शरीर में सोडियम का लेवल जमाव हो सकता है, जिसकी वज़ा से चहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है. Fast-Core Tablet को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है. Fast-Core Tablet की वज़ा से शरीर पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है. इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म अन्यमित हो सकती है. अब हम डिसकस करेंगे की Fast-Core Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. TB होने पर, Diabetes होने पर, Viral या Fungal Infection होने पर, Thyroid की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, Kidney या Liver की कोई गंभीर बीमारी होने पर, Osteoporosis होने पर और Myasthenia Gravis होने पर आधी कंडिशन्स में Fast-Core Tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है. इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Fast-Core Tablet को नहीं लेना चाहिए. प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Fast-Core Tablet का सेवन करना सुरक्षित्वर रेक्मेंडेड नहीं है. अब हम डिसकस करेंगे की Fast-Core Tablet को कैसे लेना रेक्में और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Fast-Core Tablet को लेना शुरू नहीं करना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की Fast-Core Tablet की वज़ह से होने वाले Side Effects को कैसे कम किया जा सकता है. Fast-Core Tablet की वज़ह से होने वाले Side Effects को कुछ बातों का विशेश ध्यान रखकर कम किया जा सकता है. Fast-Core Tablet की वज़ह से हड़िया कमजोर हो सकती है. इसलिए हड़ियों को मजबूत बनाये रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्यय पदार्तों जैसे दूर, दह प्रपी, सोयाबीन वपनीर आदी का सेवन अधिक मातरा में करना चाहिए या आप कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं. इसके अलावा कच्चे फलों, सबजियों का सेवन अधिक मातरा में करना चाहिए और हर रोज exercise करनी चाहिए. वीडियो को तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं